हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि अगर आपको दो नंबर्स दे दिए जाए तो आप लोग उन दोनों में से अगर ग्रेटेस्ट फाइंड आउट करना है तो कैसे करेंगे। तो सबसे पहले हमने वी एस कोड को ओपन कर लिया है, फिर हमने एक greatest dot C P P नाम से एक फ़ाइल बना ली है। तो अब हम लोग हमारी कोडिंग स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे header file hash include iostream, उसके बाद हम लोग लिखेंगे using name space S T D. Now अब हम लोग लिखेंगे मेन फंक्शन। सो uh, अब हम लोग uh, दो नंबर्स को इनिशियलाइज कर देते हैं, इंट ए कोमा बी। अब हम लोग दो नंबर्स को इनपुट करा लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे cout enter the value of A and B, cin A cin B. Now अब हमें कंपेयर करना है ए एंड बी को। तो अब हम लोग यूज़ करने वाले हैं if statement का। If A is greater than B then cout A is greater, else cout B is greater. So यहाँ पर if statement के अंदर हम लोग चेक कर रहे हैं कि अगर ए ग्रेटर हुआ बी से तो हम लोग स्क्रीन पर प्रिंट करा देंगे ए is greater. अगर ऐसा नहीं हुआ, अगर ये वाली कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो एल्स के अंदर जो लिखा हुआ है वो एग्जीक्यूट होगा एंड स्क्रीन पर प्रिंट हो जाएगा बी is greater. अब हम लोग यहाँ पर लिख देते हैं रिटर्न ज़ीरो एंड अब हम इस प्रोग्राम को सेव करके अगर रन करते हैं तो देखते हैं चलो क्या होता है। सो, यहाँ पर हमें दो वैल्यूज़ को इनपुट करना है। जैसे हम लोग ए को पैंतालीस एंटर करते हैं एंड बी को सड़सठ। सो बी ग्रेटर है हम देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप लोग दो नंबर में से ग्रेटेस्ट नंबर को फाइंड आउट कर सकते हो C plus plus के अंदर।